हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में देखिए रेडीमेड लुक में टू कलर की डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है। आप इसे किसी भी sweater पे, jacket पे, cardigan पे बनाइए, पुलोवर पे बनाइए या कैप में किसी भी जगह बनाइए, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी हमारी ये डिज़ाइन है। और इसका मैं बैक पोर्शन भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए बैक साइड से हमारी डिज़ाइन ये इस तरह से दिखती है। बहुत इजी डिज़ाइन है, सिर्फ टेन रो का रिपीटेड पैटर्न है और बहुत ही खूबसूरत सी डिज़ाइन। तो आइए हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें ट्वेल्व ट्वेल्व के मल्टीपल फंदे चाहिए प्लस वन। तो यहाँ मैंने ट्वेल्व के multiple forty eight plus one forty nine फंदे लिए हैं और जिसमें ये डिज़ाइन मैं आपको बना करके दिखाती हूँ। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए पहले पहले हमें इस बॉर्डर को बनाना होगा और बॉर्डर बनाने के बाद दो सिलाइयाँ हम प्लेन कर लेंगे और उसके बाद हमारी ये डिज़ाइन स्टार्ट है। तो ये देखिए, रो वन में हम सबसे पहले मेरा जो दूसरा कलर होगा उससे वन बनाएंगे। यहाँ पे मैंने वाइट कलर लिया है और अब यहाँ पे हमारा ब्लैक ब्लैक कलर से one two three four five फंदे ब्लैक और वन हम वाइट से करेंगे। तो इस पहले वाइट को छोड़ करके फाइव फंदे ब्लैक और वन वाइट हम पूरी रो में बनाएंगे। देखिए one two three four five black और वन हमारा वाइट। ये देखिए हमने वन वाइट और फाइव ब्लैक बनाते हुए इस पूरी रो को बनाया है। अब हम रो नंबर टू पे हैं, जिसमें सबसे पहले वन टू फंदे हम वाइट से करेंगे और अब यहाँ पे हमारा ब्लैक कलर। तो one two three four five six seven eight nine फंदे ब्लैक, वन टू थ्री हमारे वाइट से। तो शुरू में हमारे पास दो फंदे वाइट के रहेंगे, उसके बाद हम नाइन फंदे ब्लैक के और थ्री फंदे वाइट के पूरी रो में बनाएंगे। ये देखिए तीन वाइट नाइन ब्लैक, तीन वाइट नाइन ब्लैक, तीन वाइट नाइन ब्लैक करते हुए जब हम लास्ट में आएंगे तो सिर्फ हमारे टू फंदे वाइट के रहेंगे। ये देखिए रो नंबर थ्री, इसमें हम वाइट कलर से one two थ्री फंदे वाइट। अब यहाँ पे हमारा black colour, one two three four five six seven फंदे हमारे ये ब्लैक के हो गए। अब वाइट कलर से one two three four five फंदे वाइट के। तो स्टार्टिंग में हमारे पास सिर्फ तीन फंदे, थ्री फंदे वाइट हैं। उसके बाद हम सेवन फंदे ब्लैक, फाइव वाइट पूरी रो में बनाएंगे। एक बार और आपको बना के दिखाते हैं। ये one two three four five six seven हमारे black, one two three four five हमारे वाइट। ये देखिए seven black five white, seven black five white करते हुए आएंगे तो लास्ट में थ्री फंदे हमारे वाइट के रहेंगे। ये हमारी रो नंबर फोर, जिसमें वन टू हम वाइट से करेंगे, वन ब्लैक वन वाइट। अब ब्लैक कलर से one two three four five फंदे black, one white one black, one two three फंदे वाइट, वन ब्लैक और वन हम वाइट से करेंगे। तो शुरू में हमारे टू फंदे white, one black, one white और इसके बाद अब यहाँ से फाइव ब्लैक से लेकर वन वाइट तक की डिज़ाइन को हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। ये one two three four five फंदे black, one white, one black, one two three white, one black, one white. और फिर यहाँ से हमारी डिज़ाइन रिपीट होगी तो फाइव फंदे हम ब्लैक के बनाएंगे। ये टू हो गए, थ्री फोर फाइव। अब इसी तरह से हम पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए जब हम रो की लास्ट में आएंगे तो फाइव फंदे ब्लैक के बाद वन वाइट, वन ब्लैक और टू फंदे हमारे वाइट के रहेंगे। ये हमारी रो नंबर फाइव है, जिसमें सबसे पहले हम वन वाइट करेंगे, One black, one white, one black, one white. तो वाइट के ये वन टू थ्री बार फंदे एक एक वाइट के आए हैं। और अब यहाँ से ये वन टू थ्री फंदे ब्लैक और फिर यहाँ से हम वन वाइट करेंगे। One white, one black, one white, one black, one white, one black, one white, one black और वन हमारा वाइट। तो वाइट के देखिए ये one two three four five बार फंदे एक एक हमारे वाइट के आए हैं। शुरू में थ्री बार आएंगे और उसके बाद फाइव बार वाइट के एक एक फंदे रहेंगे और तीन हम ब्लैक से करेंगे। तो अब हम तीन ब्लैक से लेकर इस वन वाइट तक की डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। एक बार और रिपीट करते हैं। ये वन टू थ्री फंदे ब्लैक, वन वाइट, ये एक बार हो गया, फिर ये वाइट टू हो गया, ये थ्री बार वन वाइट, फिर वन ब्लैक, ये फोर हो गया वाइट के, वन ब्लैक और ये फाइव वाइट। फाइव बार एक एक वाइट हो गए और फिर हम तीन फंदे ब्लैक यहाँ से रिपीट करेंगे। इस तरह से ये देखिए हमारी डिज़ाइन रिपीट हुई है। ये देखिए जब इन्हीं फंदों को हम रिपीट करते हुए आएंगे तो लास्ट में थ्री ब्लैक के बाद वन वाइट जो है ये वन टू थ्री बार एक एक वाइट के फंदे हमारे रहेंगे। ये हमारी रो नंबर सिक्स है, जिसमें सबसे पहले हम एक ब्लैक करेंगे और एक हमारा वाइट। अब यही हमारी पूरी रो में बनेगा। और इस बात का ध्यान देना है कि जो वाइट फंदे हैं वही हमारे ब्लैक हो रहे हैं और जो ब्लैक फंदे हैं वो वाइट हो रहे हैं। तो ये देखिए वाइट है तो इसे हम ब्लैक करेंगे। One black, one white, one black, one white. अब ये बीच वाला जो तीन ब्लैक फंदे थे उनके बीच वाला एक हमारा ब्लैक रहेगा और फिर हम one white, one black, one white, one black, इस तरह से अब हमारी पूरी रो बनेगी। ये देखिए रो सिक्स तक हमारी ये डिज़ाइन इस तरह से ये बन गई है। अब हम रो नंबर सेवन पे हैं। ये इसमें भी देखिए सबसे पहले हम वन टू फंदे ब्लैक के करेंगे और फिर यहाँ से हमारा one white, one black, one white, one black, one white, one black, One white, one black, one हम वाइट से करेंगे। तो ये टू ब्लैक के बाद देखिए, जब वन वाइट वन ब्लैक किया तो फिर हमारे वाइट के ये one two three four five बार फंदे आएँगे। अब यहाँ पे शुरू में हमारे पास दो फंदे ब्लैक के थे, अब यहाँ बीच में हमारे तीन फंदे ब्लैक के हो जाएँगे। वन टू थ्री फंदे ब्लैक। अब हम इस वन वाइट से लेकर थ्री ब्लैक तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, इन्हीं फंदों को फिर मैंने रिपीट किया है बार बार। तो ये जो बीच में तीन फंदे ब्लैक के बाद ये one white one black one white one black किया तो फाइव बार फंदे वाइट के हैं, फिर तीन बार हमारे ब्लैक हैं और फाइव बार एक एक करके वाइट के फंदे आए हैं। और इस बात का भी ध्यान दीजिए कि जो वाइट फंदे हैं वो ब्लैक हो रहे हैं और जो ब्लैक फंदे हैं वही हमारे वाइट हो रहे हैं और लास्ट में हमारे फिर टू फंदे ब्लैक के हैं। ये देखिए, अब हम रो नंबर एट पे हैं और इसे भी ध्यान से देखिए, ये वन टू थ्री फंदे ब्लैक, वन वाइट, वन ब्लैक। अब वाइट कलर से वन टू थ्री फंदे white, one black, one white. अब ब्लैक कलर से one two three four five बार फंदे ब्लैक के। तो स्टार्टिंग में थ्री फंदे ब्लैक हैं और इसके बाद हम वन वाइट से लेकर फाइव ब्लैक तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो ये देखिए, एक बार और रिपीट करते हैं। One white, one black, one two three फंदे white, one black, one white, one two three four five फंदे ब्लैक के। तो इस तरह से अब हम इस पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए, इन्हीं फंदों को जब हम रिपीट करते हुए आएंगे तो लास्ट में वन वाइट के बाद थ्री फंदे ब्लैक के। जैसे स्टार्टिंग में भी हमारे थ्री फंदे थे और बीच में हमारे हर बार फाइव फाइव फंदे ब्लैक के थे। तो इस तरह से हमारी ये डिज़ाइन बन जाएगी। ये देखिए रो नंबर नाइन, जिसमें वन टू थ्री फोर फंदे ब्लैक, अब हमारा white, one two three फोर, फाइव फंदे वाइट के। अब ब्लैक कलर से one, two, three, four, five, six और सेवन। अब हम फाइव वाइट, सेवन ब्लैक पूरी रो में बनाएंगे। स्टार्टिंग में सिर्फ फोर फंदे ब्लैक के रहेंगे और उसके बाद फाइव फंदे वाइट, सेवन फंदे ब्लैक। इस तरह से हमारी ये पूरी रो बनेगी। तो एक बार और करते हैं। ये one, two, three, four, five white और सेवन फंदे ब्लैक। ये one, two, three, four, five, six और सेवन। ये देखिए हमारी इस तरह से ये डिज़ाइन बन रही है। ये देखिए अब हम रो नंबर टेन पे आ गए हैं, जिसमें ब्लैक कलर से one, two, three, four, five फंदे ब्लैक, वन, टू, थ्री फंदे वाइट। अब ब्लैक कलर से one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine फंदे ब्लैक के। अब हम थ्री फंदे वाइट और नाइन ब्लैक पूरी रो में बनाएंगे। स्टार्टिंग में सिर्फ फाइव फंदे ब्लैक के रहेंगे, उसके बाद हम थ्री फंदे वाइट और नाइन फंदे ब्लैक। तो हम आपको बना के दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने nine black, three white, nine black, three white, nine black, three white किया तो लास्ट में फाइव फंदे हमारे ब्लैक के हैं। ये देखिए रो टेन तक हमारी डिज़ाइन ये बन गई है। अब यहाँ से फिर हम रो नंबर वन से लेकर रो नंबर टेन तक की डिज़ाइन को बार बार रिपीट करेंगे। तो ये देखिए मैं रो नंबर वन देखिए एक बार फिर बना के आपको दिखा देती हूँ। तो ये वन हमारा वाइट और फाइव फंदे black, one, two, three, four, five black. अब इसे ही हमें देखिए पूरी रो में रिपीट करना है। वन हम वाइट करेंगे और फाइव फंदे ब्लैक के। ये फोर हो गए और फाइव, वन हम वाइट करेंगे। तो इस तरह से अब हमारी ये पूरी रो बनेगी।
ये देखिए, इन्हीं फंदों को मैंने जब बार बार रिपीट किया है तो हमारी डिज़ाइन इस तरह से बन के आई है। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.